हरिओम दोस्तों, मैं Yog Guru Dr Amit Agarwal अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, काफ़ी लोगों का प्रश्न होता है कि योग कब करें, अर्थात योग खाना खाने के कितनी देर बाद करें, योग खाली पेट करें, योग शाम को करना क्या उचित है, और अगर हम योग में खाने के अंतराल का विशेष रूप से ध्यान नहीं रखते तो हमारे शरीर को क्या नुकसान होते हैं। तो आइए हम इसी पर विस्तार से बात करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि अगर आप योग को खाना खाने के बाद करते हैं तो आपको कितनी देर का अंतराल रखना जरूरी है, क्योंकि सुबह को तो हम लोग खाली पेट होते हैं, सभी लोग जानते हैं कि योग को हम सुबह खाली पेट कर सकते हैं या करते हैं, लेकिन बहुत से लोग सुबह समय नहीं निकाल पाते और शाम के समय चाहते हैं कि योगाभ्यास करें। तो काफ़ी लोगों का प्रश्न यही होता है कि शाम को हम योग कब करें। सबसे पहली बात यही आती है कि अगर आप शाम को योग करते हैं और आपने खाने के बीच में प्रॉपर गैप नहीं रखा है, अर्थात कम से कम चार घंटे का गैप या अंतराल रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चार घंटे का अंतराल नहीं रखते हैं तो इसका सीधा-सीधा असर आपकी पाचन प्रणाली पर पड़ता है, क्योंकि आप जानते हैं कि आप जो भोजन ग्रहण करते हैं, आपके शरीर की सारी क्रियाएं, सारा सिस्टम उस पाचन प्रणाली में सपोर्ट करती है। उस भोजन को पचाने में आपका शरीर का हर अंग सहयोग करता है। उस स्थिति में अगर आप अंतराल कम रखते हैं और शाम को योगाभ्यास करते हैं, तब आपका सीधे-सीधे पाचन प्रणाली पर असर पड़ता है और जिसकी वजह से आपका पाचन खराब हो जाता है और आपको इंडाइजेशन हो जाता है। अपच के कारण आपको गैस और एसिडिटी की अर्थात वायु की और पित्त अधिक बनने की समस्या हो जाती है। क्योंकि अगर आपके भोजन पेट में है और पूरी तरह वो नहीं पचा, तो उस स्थिति में अगर आपने कोई भी अभ्यास किया तो वो भोजन जो कम मात्रा में सड़ रहा था, सौ परसेंट भोजन नहीं पचता, काफ़ी मल के माध्यम से या और चीज़ों के माध्यम से कई बार वो थोड़ा बहुत स्थिति में सड़ता भी है, जिससे हमारे बहुत से रोग आते हैं। तो अगर भोजन सौ परसेंट पचता है तो आप पूर्णतः निरोगी रहते हैं, और कुछ भोजन अगर सड़ता है तो उसकी वजह से बहुत से रोग आपको आते हैं। तो जब आपने योगाभ्यास किया तो भोजन जो कम मात्रा में सड़ रहा था उसकी मात्रा और अधिक हो जाएगी, जिसकी वजह से आपको बहुत सी पेट की समस्याएं, यूरिक एसिड, वायु रोग, joints pain, gout, arthritis, osteoporosis जैसी समस्याएं आपको परेशान करने लगेंगी। ये मैं लंबे समय के बाद की बात कर रहा हूँ। ये समस्याएं क्यों दो चार छः दिन में नहीं आती, ये जब आप लंबे समय तक इन चीज़ों को प्रॉपर तरीके से फॉलो नहीं करते तो ये समस्याओं का आपको सामना करना पड़ता है। फिर आपको लगता है कि मैं योग कर रहा हूँ और मुझे नुकसान क्यों हो रहा है, फ़ायदा क्यों नहीं मिल रहा। तो उसका कारण यही होता है कि आपने सही समय का विशेष रूप से ध्यान नहीं रखा। तो इसलिए योग करते समय ये विशेष रूप से ध्यान रखिए, खास तौर से शाम को, कि आपके पेट में भोजन ना हो, आपका पेट भारी ना हो। अगर आपने भोजन मान लीजिए एक बजे लिया है तो आप पाँच से बजे या पाँच बजे के बाद आप योगाभ्यास कर सकते हैं। अगर आप पानी पीते हैं तो पानी पी के तुरंत भी योगाभ्यास कर सकते हैं। अगर शाम को आप ग्रीन टी वगैरह या कुछ कॉफ़ी वगैरह लेते हैं तो उसके कम से कम थर्टी मिनट्स का अंतराल ज़रूर रखिए, उससे आपका पेट बिल्कुल खाली रहेगा और आपके सिस्टम, आपके योग जब आप करेंगे तो उसी में प्रॉपर वर्क करेगा, ना कि आपका सिस्टम डाइवर्ट होगा। क्योंकि जब आप भोजन आपका नहीं पचता और आप अपने शरीर को योगाभ्यास में इन्वॉल्व करते हैं तो आपका सारा शरीर का सिस्टम, यहाँ तक कि ब्रेन, आपका नर्वस सिस्टम सब डाइवर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से आपको बहुत से रोगों का सामना करना पड़ता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सुबह आप अगर खाली पेट करते हैं तो पानी पी के तुरंत कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं। अगर आपने ब्रेकफास्ट ले लिया है तो ब्रेकफास्ट के कम से कम एक से डेढ़ घंटे का अंतराल जरूर रखिए। आप दिन में योगाभ्यास कर सकते हैं। जो महिलाएं हैं उनको समय नहीं मिल सकता सुबह में, तो वो अपना ब्रेकफास्ट के बाद योगाभ्यास कर सकती हैं। अगर आप वर्किंग में हैं और सुबह समय जल्दी नहीं निकाल पा रहे हैं, तब आप दिन के लंच के कम से कम चार से साढ़े चार घंटे बाद योगाभ्यास जरूर करें। तो इन विशेष बातों का आप विशेष रूप से ध्यान रखिए, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए, क्योंकि योग का आप तभी फ़ायदा उठा सकते हैं जब आप योग करने का विशेष रूप से समय और भोजन के अंतराल का ध्यान रखेंगे। तो वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो लाइक करिए, शेयर करिए। हरिओम।